तो हम भी एक इंच पीछे अटने के लिए तयार नहीं है शाहिन बाग की ओरतों ने तो उस दिन एलान कर दिया थे कि से लिए यह रही थे तो आप कुछ भी कर ली हमारे पास क्या है जंता कि कर सकती जंता की आर्मी तो नहीं ना जंता के पास विल्टर्श पोत्रत करेंगे जेनद अभी लेपता है कि कुछ सरकार पेप्ट पे आएगी आपको जो आप इस मकसद से निकले हुए तो आज तक वो कभी ऐसा आसान रहा नहीं है इंडियन नाशनल मूव्मेंट को आप देख लीजे सालों साल चला वो तो लोग अगर पहली हार मान जाते तो ऐसे नहीं होता अगर अभी नहीं असर हुआ तो आने वाले दौर में असर होगा लेकिन आवाज उठाना बहुत ज़रूरी है मेरी बस इतनी सी शिकायत है मोदी से और शाह से कि दिमाग को होश में ले आईए नहीं एलेक्टिक शॉट इतना जबरदस लगने वाला है अभी आपको दिल्ली में कि आप होश में नहीं आएंगे यह शॉट ऐसा लगेगा कि आप होश में नहीं आप आएंगे आपको आगरा और वहां भेजना पड़े गए तो मैं बस एही उनको पैगाम देना चाहूंगे अपनी तरफ से कि आप होश में आ जाएगे नहीं वरना जनता आपका क्या करेगी बिदाउट चपल भागेंगे यह जान लीजिए और मैं उनसे मैं जादा पढ़ी नहीं हूं लेकिन इन जाहि भमेर्जे करें आप लोगों को मैं यह बताती है कि यह होमवर्ख जो बच्चे आज के कच्छा 250 को चेंपके आते हैं आप अच्छा होमवक करते हैं आप लोगों ने इतना कंडम इतना घटिया होमवक किया है कि देश को ही खोकला कर दिया है सबसे ज़्यादा मेरी शिकायत मीडिया से हैं मीडिया ने जो हमारे हिंदुस्तान का पिलर था दीमक की तरह खा लिया दलाली में कि हमारे जो देश की पिलर को मीडिया ने खा लिया और सिर्फ अडानी अंबानी मोदी और शाह की तलवें चाटते हुए दलाली करने के दलाली में उसने पिलर को खोखला कर दिया और मीडिया जिस दिन जूता खाएगी ने मैं उसे बहुत खुश होंगी इसलिए कि मैं अगर मुझे अंजना ओम कश्या जी न्यूज वाले आज तक वाले मिल जाएने तो उनसे मैं खुद सवाल करूंगी और ऐसे सवाल करूंगी ने कि उनको अपने देश भक्त हम लोग वो लोग देश भक्त नहीं है जो देश को ही बेच रहें दलालों के हाथ में जो देश को ही अडानी अंबानी को बेच रहे हैं हमारी जो जितनी भी संपत्ती है जो नेहरू खांदान ने बनाया था इसने सारा बरबाद कर दिया क्यों कि यह तो फकीर चाय वाला था इसे किसी चीज की इमेज तो पता नहीं है तो यह क्या सब्सक्राइब ऑफ बंदर को nap लगता है इसको बंदर सब्सक्राइब nisname कि देश को कई से समखने खञाँ in incapacit Cold paper dal in alcohol &قilab लेकिन जैनेब जी देश बर में आंदोलन चला है पूरे देश में लेकिन इसी आंदोलन के बीच सरकार काले नोटिफिकेशन जारी करती है और कहती है की कि अच्छा तो बिलकुल हुआ नहीं है एन इस दिफिकल्ट तो फाइट अलसो यह नहीं कहुंगे कि बहुत आसान और कि अच्छा प्रोटेस्टी करते रहें कि हमारे नेक्स्ट जूरू करेंगे उसको कैसे टैकल करना है अरुन दाती रॉय ने स्पीच में कहा था कि उसके लिए प्लांड अप्रोच आई एन पीर को टैकल करने के लिए तो वी ऐसा हमने सोचा है कि हम सब जुड के सब प्यार को कैसे टैकल किया जा सकता है कि यह प्रोटेस्ट का नेचरी पॉब्लिक प्रोटेस्ट जैसे होंग कांग में भी प्रोटेस्ट पॉब्लिक प्रोटेस्ट चल रहा है और बहुत लोगों ने बहुत सारी लीडर्स ने आके कोशिश करी इसको अप्रोप्रियेट करने कि आके कोशिच करी कि हम इमेज अपनी उसमें गुसालें लोगों न ऐसा होने नहीं दिया पीपल वांट टू रिमेन पॉब्लिक प्रोटेस्ट क्यों कि यह सरकार क्या करती है इस सरकार को हमेशा एक दुश्मन चाहिए होता है फासिवाद जैसी कोई लीडर आएगा तो कई आपर पार्टी देश में कोई लीडर आ ते उसे खिलाफ कुछ करवा देंगे तो प्रोटेस्ट मठ जाएगा यह प्रोटेस्ट चलेगा अगर यह पॉब्लीक प्रोटेस्ट रहेगा इस सवाल जो हम जनता जो है वो जो शो समर्थन करते कई कि मुस्लिम के कई सारे राष्ट्र हैं वहाँ जा सकते हैं लेकिने हिंदु अगर वापस आना चाहरा है तो इनको दिकत क्या यारे क्या बहुदा बात है आएगा तो कहां रखेंगे आप और जॉब कैसे देंगे मेरे दोस्तों को पास जॉब नहीं हम इतने मैं पड़े आप उनका अकॉमोडेशन कैसे रखेंगे, आप उनका इंप्लाइमेंट कैसे देंगे, कहां आप सेटल करेंगे भाया, और उनके एक्सपेंसेज जो एक्सपेंडिचर रेकॉन उठाएगा, जनता ही तो उठाएगी, तो आप लोगों के टैकसेज अपने इंप्लाइमेंट कर इतने सारे लोगों कहां आप रखेंगे, कोई तो सरकार क्या करती है, सरकार बस बोल देती है, और टेक्नीक नहीं बताती है, यह कैसे होगा, तो यह हिंदू, और आपको क्या लगता है, कि यह सरकार इसलिए कर रही है कि वह बहुत जादा प्यार करती है दूसरे देश के ल अपने जो महिलाएं हैं, सब लोग निकली हैं, हम भी निकले हैं, सभी लोग निकले हैं, और यह चाहते हैं कि यह मतलब इससे हम संतुष्ट रही हैं, किसी बेतारा से, तो मतलब जैसे कि यह पता ही है कि हम यहां पर सब जोबलस हैं, यहां पर कितने बेरोज़गार लोग ह ख़से हैं कि अगरिट हैं तो जब हमारे यह तने बच्चे इतने लोग जौब लस यह इतनी हम लोग लेकिन इस आंदोलनों के भी सरकार में कल नोटे जारी कर पूरे देजबर की सरकारों से जिस राज्य सरकारे सबसे कहा कि सीये को अब लागू करो किसने बोला है सतों इसां से इनसां जौड़े रोजी ढूड़े सबाड़े इसमें नर्जीरर के लिए समर में यह ट्रूश्मार की समस्कारे साव्य का जौड़े में आरजियो जो हमारा यूथ है जिसको की पढ़ाई करनी चाहिए एजूकेशन पर काम करना चाहिए जॉब ढूड़नी चाहिए आज सब इसमें बीजी है महिलाएं गरों से निकल के घर में ध्यान निदे पारें हम लोग भी जैसे घर में नहीं आना चाहिए फिर भी लेकिन यह मुद्द जॉब तो मांगे ना जब पढ़े रिखेंगे बच्चे पढ़ेंगे तो जॉब मांगेंगे जाहिर सी बात है जब जॉब मांगेंगे तो सरकार के पास जॉब ही नहीं कहां से देगी उल्टा सब कुछ उल्टा पुल्टा हो रखा है तो यह इसी लिए सड़क पे आने की पड़ी यहां जंतर मंतर भी आने के इसलिए हमें जरूत पड़ी कि हमें आना चाहिए हमारे साथ और भी लोग आए बहुत सरी लोग सब आये यहां पर आपने देखा ही होगा तो बस यहीं मुद्दा है जिक्यों सरकार सुनकर भी एंसुना कर रही है और सरकार अपने तो मैंने वही देखा जब मैं सर्टिस्वाई नहीं हो मैं तो अपना पता नहीं जो मेरे साथ जो लोग जिनसे मैं बात करती है जिसमें समाज में रहती हूं कोई भी सर्टिस्वाई नहीं है तो इससे मेंने कि हमारी जो सरकार को हमने चुनके लाए ना सरकार कहां से आई आ दो मतलब यह चाहते कि नयाय मिलना चाहिए सब लोग न्याय चाहते हैं और न्याय ही मंको मिलना चाहिए बस यही हमारी रिक्वेस्ट अगर यह जो भी लोग देखें और इसमें मतलब सपोर्ट की तो है जरूत सपोर्ट और जादे लोग सपोर्ट में आये इसने में यही मैं कहना चाहती हूं क्योंकि यह सब का झाल